नमस्ते और आपका स्वागत है एक और एनर्जी चेक इन में और ये एनर्जी आपके लिए ही होने वाली है। यहाँ पे ये सिर्फ डिवाइन फेमिनाइन के लिए भगवान की तरफ से मैसेज है, जिस पे मैंने कार्ड शफल किए हैं तो वो साईं बाबा टैरो डेक से हैं और बहुत ही अच्छे मुझे मैसेज आपके लिए मिले हैं, क्योंकि आपकी, आप अभी ऐसी जगह पे हैं कि आप बहुत ज़्यादा अकेलापन फील कर रहे हैं इस टाइम, और ये अकेलापन आपको जो उतना ज़्यादा परेशान नहीं कर रहा है, लेकिन आपको ये आगे भी नहीं बढ़ने दे रहा है। ठीक है, मैं यहाँ पे समझ सकती हूँ आपकी जो प्रॉब्लम है, क्योंकि ये इस इंसान ने आपको बार-बार तोड़ा है, बार-बार आप उठे हो, बार-बार आप गिरे हो, और जैसे ही आप खड़े हो पाते हो अपनी ज़िंदगी में अच्छे से, ये उसी पल आके आपको तोड़ देता है। तो आप उसी जगह पे इस टाइम हो, और मैं आपके लिए भगवान से जो मैसेज मैंने मांगे हैं, मैं चाहती हूँ कि ये आपके साथ मैच हो तो बहुत अच्छी बात है। अगर मैच नहीं हो रहे हैं तो आप कोई और वीडियो देख लीजिए, क्योंकि मैं यहाँ पे सभी के लिए रीडिंग कर रही हूँ। तो एक कमेंट के बारे में मैं बता दूँ आपको, एक ने कमेंट किया था किसी डिवाइन फेमिनाइन ने ही कि दीदी आपका चैनल बहुत ज़्यादा ग्रो करेगा। देखिए, मैं नहीं जानती कि ग्रो करेगा या नहीं करेगा, ठीक है। मेरा काम सिर्फ आपकी मदद करना है और आपका दिल से धन्यवाद जिसने भी ये लिखा था, क्योंकि बहुत कम लोग आते हैं, सच्चाई पे कोई जल्दी से आना नहीं चाहता है ना, और दिखावे की तरफ लोग ज़्यादा भागते हैं। तो मेरे पास कोई दिखावा विखावा नहीं है, मैं क्रिस्टल लेके बैठ जाऊँ या टैरो कार्ड की एक दुकान लगा के बैठ जाऊँ, ये सब मुझे नहीं आता है, ठीक है। तो अभी भी मैं यहाँ पे उठ के बैठी, नींद से उठी, अभी सो के ही उठी हूँ, और टैरो कार्ड आप लोगों के लिए सबसे पहले मैंने खुद के लिए निकाले, और यही टैरो कार्ड से एनर्जी मैं आपको ही भेज रही हूँ। तो भगवान जी ने जो मैसेज मुझे दिया है, भगवान जी कह रहे हैं कि आपने हर एक दिन को अच्छे से जीना है। आज का जो दिन आपका गया ऐसे आपको नहीं जीना, आपको जीना है जब आप सुबह उठेंगे तब आप कहेंगे कि आज मैं ये पल बहुत अच्छे से, आज ये मेरा दिन है, मैं बहुत अच्छे से खुल के जीऊँगी। और वो सब चीज़ें सो के उठे तो गला थोड़ा सा खराश हो रही है। तो वो सब चीज़ें मैं अपने लिए पा सकती हूँ, मैं अपनी तरफ़ खींच सकती हूँ, मैं उनको आकर्षण जो है, आकर्षित कर सकती हूँ उन चीज़ों को जो मेरे लिए बनी है। एक इंसान के लिए मैं और सब कुछ ख़राब नहीं कर सकती, भगवान जी आपको ये कह रहे हैं। ठीक है? आप वो सब चीज़ आप आप पा सकते हो। देखो, सब चीज़ का मतलब ये नहीं है कि आप प्यार ढूँढने निकल गए, सब चीज़ का मतलब ये नहीं है कि आप कुछ भी अनसट्टी करने लग गए। मैं बताती हूँ ना आपको। आप देखो आपकी स्किन कैसी है, उस पर ध्यान नहीं दिया, आपने रो रो के अपना बुरा हाल कर दिया है। आप ये देखो आपकी फ़िटनेस कैसी है, आपको कौन से कपड़े पहनने चाहिए, काफ़ी दिन से आप कैसे हैं, आपको अपने अंदर बदलाव लाना चाहिए। आप ये देखो आपने अपने बच्चों पे ध्यान कब से नहीं दिया है। आप ये देखो अगर आप अनमेरिड हैं, आप अपने घर वालों से कब ठीक से बात कब से नहीं की है आपने। ये सब चीज़ें देखो, जियो अच्छे से इस पल को। और बहुत सारी चीज़ें जो पॉजिटिव हैं, जो भगवान की तरफ़ से बनी हुई हैं आपके लिए, उन चीज़ों को आकर्षित अपनी तरफ़ करो, अच्छे दोस्तों को, अच्छे परिवार को, अच्छे स्वास्थ्य को सुनते रहिए, ठीक है। मुझे नहीं लग रहा है कि बहुत सारे डिवाइन फेमिनाइन को ये रीडिंग अच्छी लगेगी और बहुत सारे जो हैं वो नहीं सुनेंगे, और सुनना सुनेंगे तो फ़ायदा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे बाबा जी कह रहे हैं आज से आप ये सब कुछ मुझे सौंप दो। बहुत से लोगों की जो बीमारियाँ हैं, बहुत से लोगों की तकलीफ़ें हैं, ये बाबा के सब धूनी में डाल दो कि बाबा जी मैंने सब आपको दे दी हैं और दिल से दोगे तो प्रॉब्लम ख़त्म भी होंगी, ठीक है। और भगवान को समर्पित कर दो ये सब कुछ, ठीक है। ये भगवान जी आपको कह रहे हैं। दूसरा ये कह रहे हैं कि सब कुछ ठीक होगा और आपके लिए है। जिस भी गुरु भगवान को आप मानते हैं वो आपकी मदद हर पल हर कदम पे कर रहे हैं। और आप ये मत सोचो कि वो अलग हैं, आप ये मत सोचो कि वो आपकी नहीं सुनते। आज से पहले वो आप कितने स्पिरिचुअल थे, आज से पहले आपकी हर एक बात भगवान तक पहुँच जाती थी, अब क्यों नहीं पहुँच रही है, अब आपके अंदर क्या कमी आ गई है। कमी सिर्फ दिमाग में है। बहुत सारी खुशियाँ भी हैं, आप सोच रहे हैं कि पैसों में बरकत नहीं है, पैसे भी हैं, सब कुछ पहले जैसा ही है। सिर्फ़ और सिर्फ अपनी एनर्जी को बदलने की कोशिश कीजिए और भगवान आपके हमेशा साथ हैं। भगवान जी आपको ये भी मैसेज दे रहे हैं यहाँ पे। ऐसे ही नहीं मैं बोल रही क्योंकि मैं यहाँ बैठी हुई हूँ बेड पे, तो मुझे नहीं लगा कि मुझे आपको कार्ड दिखाने चाहिए। कार्ड ही आपको वो मिले हैं जो मैं बता रही हूँ।
ठीक है? और यहाँ पे मुझे एक मैसेज मिला है कि आप खुद को, अपने आप को, अपने गुरु को सौंपते हुए और इस जो twin flame जर्नी है, जर्नी तो ट्विन फ्लेम ही रहेगी ना, बेशक वो नहीं आया कोई बात नहीं, अगर नहीं आ रहा है तो भी कोई बात नहीं, आ भी रहा है तो भी कोई बात नहीं, है ना। तो इस पे चलते हुए और ज़्यादा इधर उधर की बातों बातों को ना अपनाते हुए, कहानियों को नहीं बनाना है आपने, ऐसा हुआ था वैसा हुआ था, अपना मन पवित्र कर दो, स्वच्छ कर दो बिल्कुल। और जैसे पानी पवित्र होता है, है ना, पानी के आर कुछ भी डाल दो तो वो दिखाई देता है, ऐसा अपना मन कर लो तो सिर्फ भगवान ही दिखाई देंगे। भगवान आपको कह रहे हैं यहाँ पे बहुत सारे लोग जो हैं कुछ करते हैं, कोई हीलर है, कोई टैरो कार्ड रीडर है, कोई रेकी करता है, कोई किसी न किसी चीज़ को जो है कर रहा है और लोगों की मदद कर रहा है। तो भगवान कह रहे हैं आपने काफ़ी दिन से अपने अंदर के ब्रह्मांड को तराशा ही नहीं है, अपने अंदर जाने की आपने कोशिश ही नहीं की है। आप एक लाइट वर्कर हैं, आप लोगों को दिशा दिखाने के लिए इस दुनिया पे आए हैं, जो कि आप भूल रहे हैं और ये काम आप अच्छे से बिल्कुल नहीं कर रहे हैं। ठीक है, कर्म कार्य करना वो कारण एक भाव है, सज़ा नहीं है। साईं बाबा का जो मैसेज है, ठीक है, आपको कोई सज़ा नहीं दी जा रही, सज़ा नहीं है ये। आप कर्म करिए, आप दूसरों की मदद करिए और भरोसा और आस्था आपकी मजबूत होनी चाहिए कि मेरे लिए जो मेरे भगवान ने दिया है वही मेरे लिए होगा और आने वाला समय मेरे लिए बहुत अच्छा होगा। और लास्ट में आपको शिव शक्ति का कार्ड भी मिला है, ठीक है, तो जो शिव शक्ति की एनर्जी है जो कि आपके ही अंदर पूर्ण है, आपके ही अंदर कंप्लीट होने का ये समय है और इसको आप क्लेम कर सकते हैं एनर्जी को। अगर ये रीडिंग आप सुन रहे हैं अभी तक तो इसको क्लेम कीजिए, ये आपके लिए ही है। अपनी ऊर्जा को जो है आप एकांत अपने अंदर लाते हुए, एकांत करते हुए इस ऊर्जा को, डिवाइन मैस्कुलिन को फ्री करते हुए आज से आप संपूर्ण अपने अंदर ही पूर्ण रह, रहने की आप जो है संकल्प आपको लेना चाहिए। मेरे हिसाब से ये कार्ड आपको यही बता रहा है। और बहुत सारे डिवाइन फेमिनाइन को ये जिद चढ़ने वाली है, जो मर्जी हो जाए, जैसा मर्जी हो जाए, मुझे बोलना पड़ेगा तो बोलने में कोई दिक्कत नहीं है डिवाइन मैस्कुलिन के साथ।
लेकिन उसकी चालाकियाँ अब चलने वाली नहीं हैं। क्लेम एनर्जी और आगे बढ़िए इस रीडिंग के साथ। मैं फिर आऊँगी एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्ते। ये भगवान की तरफ से मैसेज था, इसको जो डिवाइन फेमिनाइन मान लेंगी वो आगे सुखी ही रहेंगी। और एनर्जी चेकिंग मैं रोज़ करके देती रहती हूँ आपको, उसमें जो आएगा आपको चलना कैसे है वो आपकी मर्जी है। डिवाइन मैस्कुलिन मिलने आएंगे तब भी कार्ड बता देंगे, नहीं आएंगे तब भी कार्ड बता देंगे, ठीक है। बाकी हम शाम को देखते हैं कि एनर्जी क्या निकल के आती है, लेकिन इस रीडिंग के हिसाब से जो डिवाइन फेमिनाइन चलेंगी वो जीवन में सुखी ही रहेंगी। तो मैं ये भगवान से जो जुड़े हुए मैसेज हैं मैं डेली नहीं डालती हूँ, आज तक मैंने पीछे भी नहीं डाले हैं और ये पहला वीडियो ही है मेरा, ठीक है। नमस्ते।